अदरक चाय का जायका बढ़ाने से लेकर जुकाम खांसी जैसी न जाने कितनी बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज और फायदों की लिस्ट तो काफी लंबी है। अगर आप सही तरीका जानते हो तो सिर्फ आधा किलो Ginger यानी अदरक से आप अपने घर पर ही उगा सकते हैं आठ से दस किलो अदरक, वो भी गमले में और हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक तरीके से। बस जरूरत है थोड़े से गाइडेंस और थोड़े से पेशेंस की। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बाजार वाले अदरक से Container में ढेर सारे अदरक उगाने का पूरा तरीका। अदरक की स्प्राउटिंग से लेकर harvesting तक पूरे 10 महीनों के step by step updates के साथ। तो इस वीडियो को बिना स्किप करे आखिर तक देखें ताकि आपको गमले में ढेर सारा अदरक उगाने की पूरी इंफॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे तो अदरक साल भर बाजार में मिल जाया करता है, मगर घर में उगे ताजे ऑर्गेनिक अदरक की बात ही कुछ और होती है। मजे की बात यह है कि घर पर अदरक वो लोग भी उगा सकते हैं जिन्हें गार्डनिंग के बारे में कोई भी नॉलेज नहीं है। तो चलिए गमले में ढेर सारा अदरक उगाने की step by step techniques को समझते हैं। सर्दियों का मौसम छोड़कर अदरक को आप साल के किसी भी समय उगा सकते हैं। अदरक लगाने का बेस्ट टाइम अप्रैल मई से लेकर जून तक होता है। सात आठ महीनों में अदरक harvesting के लिए तैयार हो जाता है। सबसे पहले आपको लाना होगा इस तरह का बड़े साइज वाला अदरक। हर एक राइजोम अराउंड 40-50 ग्राम का होना चाहिए। अदरक कच्चा नहीं हो, अदरक के ऊपर मोटी ब्राउन स्किन होना चाहिए और अदरक पूरी तरह से मैच्योर होना चाहिए। कोशिश कीजिए कि आप ऐसा अदरक लाएं जिसमें इस तरह की आइज दिख रही हो। आप देख सकते हैं हर एक अदरक में चार पांच आइज दिख रही हैं। हर एक आई एक पोटेंशियल प्लांट होता है, इसलिए इस तरह का अदरक उगाए जाने के लिए बेस्ट होता है। अदरक हल्का सा सूखा भी होना चाहिए, पर इतना भी सूखा ना हो कि उस पर रिंकल्स आ रहे हों। अब अगर हम इसे सीधे मिट्टी में लगा देंगे तो इसमें फंगस लगने के हाई चांसेस रहेंगे, इसलिए फाइनल Container में लगाने से पहले हम इसकी स्प्राउटिंग सीडलिंग मिक्स में करेंगे। आपको अदरक के टुकड़े नहीं करना है, पूरा का पूरा राइजोम ही उगाना है। मैंने YouTube पर अदरक उगाने वाले काफी वीडियोस देखे जिनमें अदरक के छोटे-छोटे टुकड़े करके उन्हें सीधे मिट्टी में दबा दिया। ऐसा करने से कट वाली जगह से इसमें बड़ी तेजी से फंगस लगेगी और पूरा पौधा कुछ ही दिनों में खराब हो जाएगा। और शायद इसीलिए इन वीडियोस में एक्चुअली अदरक को हार्वेस्ट करके नहीं दिखाया गया। तो बेस्ट रिजल्ट्स के लिए अदरक को उगाने की शुरुआत सही तरीके से करना बहुत जरूरी है। अदरक में फंगस लगने से बचाने के लिए खेतों में इन्हें कार्बन डाइजिम वाले केमिकल फंगिसाइड के पानी में डुबाकर ट्रीट करने के बाद ही लगाया जाता है। आप चाहें तो किसी भी तरह का केमिकल फंगिसाइड भी यूज कर सकते हैं, लेकिन पर्सनली मुझे नहीं लगता कि होम गार्डनिंग में फल सब्जियां उगाने के लिए हमें केमिकल पेस्टिसाइड्स, फंगिसाइड्स या सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स की कोई जरूरत होती है। दोस्तों, मैं 100% ऑर्गेनिक गार्डनिंग करता हूं और मैं अपने गार्डन में किसी भी तरह के केमिकल फंगिसाइड का यूज नहीं करता।
केमिकल फंगिसाइड का ऑर्गेनिक ऑल्टरनेटिव है ट्राइकोडर्मा। ट्राइकोडर्मा एक ऑर्गेनिक बेनिफिशियल फंगस होता है और ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग में फंगल डिज़ीज़ से बचाव के लिए ट्राइकोडर्मा का यूज़ काफ़ी किया जाता है। सीडलिंग मिक्स बनाने के लिए 50 परसेंट वर्मी कंपोस्ट और 50 परसेंट कोकोपीट को अच्छी तरह से मिलाकर थोड़ा गीला कर लीजिए। आप चाहें तो इसमें आधी चम्मच ट्राइकोडर्मा पाउडर भी मिला सकते हैं। ट्राइकोडर्मा किसी भी एग्रीकल्चर स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। अब मैं ड्रेनेज होल्स वाले इस छोटे शैलो पॉट में मिक्सचर को आधा भर देता हूँ। इसकी आईज वाले साइड को ऊपर रखते हुए सभी राइजोम्स को इस तरह से लगा दीजिए। इसके ऊपर दो इंच मिक्सचर डालकर अच्छी तरह से कवर कर दीजिए। इसे सेमी शेड एरिया में रखना है। इसे ऐसी जगह पर रखिए जहाँ इसे सुबह की दो तीन घंटे की इनडायरेक्ट सनलाइट मिल सके। इसमें सिर्फ़ इतना ही पानी दे कि हमेशा मॉइस्चर बना रहे। ओवर वाटरिंग नहीं करना है, नहीं तो अदरक के राइजोम्स खराब हो जाएँगे। 40 दिनों बाद इसमें ढेर सारे शूट्स निकल आए हैं। अब इसमें और भी शूट्स निकलेंगे। दोस्तों, इस समय मई का महीना चल रहा है और टेम्परेचर 38 से 40 डिग्री के आसपास है, इसलिए फ़िलहाल एक डेढ़ महीने तक और मैं इन्हें इसी में ही ग्रोथ करने दूँगा। अदरक के पौधे अब 70 दिनों के हो गए हैं। आज 15 जून है। मौसम थोड़ा ठंडा होने लगा है और मानसून भी आने वाला है। बरसात का मौसम अदरक की ग्रोथ के लिए बेस्ट टाइम होता है। अब हम इन्हें फाइनल Container में ट्रांसप्लांट करेंगे। ढेर सारी अदरक उगाने के लिए आपको बड़े Container की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसकी रूट्स काफ़ी ज़्यादा फैलती है और मिट्टी के नीचे ज़्यादा अदरक बनाने के लिए पौधे को ज़्यादा जगह और ज़्यादा मिट्टी की ज़रूरत होती है। इसके लिए 20 इंच या उससे बड़े Container बेस्ट होते हैं। अगर आप 12 इंच के मीडियम साइज़ के गमले में ग्रो करना चाहते हैं तो एक गमले में सिर्फ़ एक ही पौधा लगाएँ। मैं इस 24 इंच चौड़े प्लास्टिक फ्रूट क्रेट में अदरक उगाने वाला हूँ। पुरानी फ्रूट क्रेट से इस तरह के बड़े Container बनाना सीखने के लिए ऊपर दिख रहे वीडियो लिंक पर क्लिक कीजिए। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में भी दे रहा हूँ। अदरक को वेल ड्रेन्ड भुरभुरी और न्यूट्रिशन से भरपूर बालू मिट्टी काफ़ी पसंद होती है। ज़्यादा हैवी और क्लेई मिट्टी में रिजल्ट्स अच्छे नहीं आते। मिट्टी जितनी ढीली होगी, उसके नीचे उतने ही ज़्यादा अदरक बनेंगे। अदरक के लिए बेस्ट पॉटिंग मिक्स बनाने के लिए आपको चाहिए 50 परसेंट गार्डन सॉइल 30 परसेंट बालू रेत 20 परसेंट काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट। इसमें दो मुट्ठी नीम खली पाउडर भी मिला लीजिए जो ऑर्गेनिक फंगिसाइड का काम करेगा। मिट्टी को Container में आधे से ज़्यादा भर लीजिए। इसके बाद मैं इसमें लीफ मोल्ड या पत्तियों की खाद डालकर दो इंच की लेयर बना रहा हूँ। आप इसमें सड़ते गलते हुए पत्ते भी डाल सकते हैं। इससे रूट्स को तेज़ी से बढ़ने के लिए इंस्टेंट न्यूट्रिशन मिलेगा। मैं इस पर एक लेयर मिट्टी की बनाकर दोबारा पत्ती की खाद की लेयर बना रहा हूँ। अब अदरक के पौधों को निकालकर केयरफुली सेपरेट कर लीजिए।
अब थोड़े थोड़े डिस्टेंस पर सभी को लगा दीजिए। इसके बाद इसे मिट्टी से पूरी तरह कवर कर दीजिए। अब इसमें भरपूर पानी दीजिए। Container को ऐसी जगह पर रखिए जहाँ इसे कम से कम छह घंटे की धूप मिल सके। पाँच महीने बाद पौधे काफ़ी लंबे और घने हो गए हैं। पूरा Container अदरक के पौधों से भर गया है। इसकी पत्तियों से अदरक की ज़बरदस्त खुशबू आती है। इसकी दो तीन पत्तियों को तोड़कर यदि आप कुचलकर चाय में डाल दें तो आपको अदरक का ही टेस्ट आएगा। मैं एक और Container में स्प्राउटेड अदरक उगा रहा हूँ। तीन चार महीनों के डिफरेंस से दोबारा अदरक उगाने पर आपको साल भर फ्रेश अदरक की कांस्टेंट सप्लाई मिलती रहेगी। अदरक को ज़्यादा फर्टिलाइजर्स देने की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने इन्हें हाईली न्यूट्रिशियस और ऑर्गेनिक मैटर से भरपूर मिट्टी में लगाया है, इसलिए पौधों को अगले दो तीन महीनों तक मिट्टी से ही न्यूट्रिएंट्स मिलते रहेंगे। फाइनल Container में ट्रांसप्लांट के दो ढाई महीने बाद दो मुट्ठी पर स्क्वायर फीट के हिसाब से इस तरह से अच्छी तरह से सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डालिए। गमले के ऊपर की मिट्टी को लूज नहीं करना है, वरना अदरक के छोटे छोटे राइजोम्स जो इसके नीचे बन रहे हैं, वो डैमेज हो सकते हैं। इस तरह से हर दो महीने में एक बार ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र से इसे फर्टिलाइज कीजिए। पौधे अब आठ महीने के हो चुके हैं और काफ़ी बड़े भी हो गए हैं। इसके नीचे Ginger के राइजोम्स बनकर तैयार हो गए हैं, पर अभी वो थोड़े कच्चे होंगे। आप चाहें तो इसे इसी स्टेज पर हार्वेस्ट कर सकते हैं। अदरक को सात महीने से लेकर एक साल के बीच हार्वेस्ट किया जा सकता है। किसान भी जल्दी हार्वेस्ट इसलिए करते हैं क्योंकि इस समय अदरक में मॉइस्चर ज़्यादा होता है, जिससे इसका वज़न ज़्यादा होता है। लेकिन मैं इसे थोड़ा और लेट हार्वेस्ट करूँगा, क्योंकि एक दो महीने बाद राइजोम्स और मैच्योर होकर थोड़े सूख जाएँगे और उन पर मोटी स्किन आ जाएगी। ऐसे अदरक को आप ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। अदरक के पौधों में पानी देने का खास ख्याल रखना ज़रूरी है। इन्हें कम पानी पसंद होता है। ओवर वाटरिंग से इसकी जड़ों में रूट रॉट हो सकता है और पौधे खराब हो सकते हैं। जब भी आपको इसकी पत्तियों के टिप्स इस तरह से सूखी हुई दिखाई दें तो समझ लीजिए कि पौधे में ओवर वाटरिंग हो रही है। अदरक के पौधे में पानी तभी दीजिए जब छूने पर ऊपर की मिट्टी सूखी महसूस हो या पत्तियाँ फोल्ड होने लगे। ध्यान रहे कि कभी भी मिट्टी को पूरी तरह से सूखने नहीं देना है, इससे अदरक की ग्रोथ रुक जाती है।
दोस्तों, इस Container में अदरक उगाए लगभग 10 महीने के आसपास हो चुके हैं और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसकी पत्तियाँ सूखने लगी हैं। जब भी अदरक की पत्तियाँ अपने आप सूखने लगे तो समझ लीजिए कि इसके अंदर अदरक बनकर तैयार हो गया है और ये harvesting के लिए बिल्कुल रेडी है। तो चलिए इस Container से अदरक को हार्वेस्ट करते हैं।
दोस्तों, पिछले साल भी मैंने Container में अदरक उगाई थी, पर इस बार मुझे जस्ट डबल हार्वेस्ट मिला है। इतनी जबरदस्त हार्वेस्ट मुझे इसलिए मिली है क्योंकि मैंने चार चीजों का खास ख्याल रखा। उगाने के लिए अच्छे अदरक चूज किए, उगाने का सही टाइम सेलेक्ट किया, बेस्ट पॉटिंग मिक्स बनाया और अच्छी तरह से केयर की।
मैंने ये सारी अदरक हार्वेस्ट कर ली है। 10 महीने पहले मैंने सिर्फ आधा किलो अदरक को एक Container में उगाया था और 10 महीने बाद मुझे मिला है लगभग 7 से 8 किलो हार्वेस्ट सिर्फ एक Container से। तो दोस्तों, मेरी तरह आप भी अपनी छत पर गार्डन में इन टिप्स को फॉलो करके 100% ऑर्गेनिक अदरक को आसानी से उगा सकते हैं।
तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मेरे इस चैनल को प्लीज subscrib जरूर करें। नए-नए वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and keep on gardening.